दोस्तों आज बात करेंगे स्टेरॉइडल ड्रग्स के बारे में कि भाई जो अपना Group Of Drugs का पार्ट का सीरीज है उसी में ये एक पार्ट है। इसमें सिर्फ और सिर्फ स्टेरॉइडल ड्रग्स का अपन क्लासिफिकेशन देखेंगे कि ये कितने तरह के होते हैं, किन किन बीमारियों में चलते हैं, कितने होते हैं टोटल, कैसे काम करते हैं, सब कुछ जानेंगे। तो वीडियो को आप पूरा देखें जिससे आपको संपूर्ण जानकारी मिल सके। दोस्तों स्टेरॉइड्स कुछ हमारे शरीर में भी नेचुरली बनते हैं, उनके ऊपर अपन एक अलग वीडियो बनाएंगे, ठीक है, कि नेचुरली कौन कौन से स्टेरॉइड होते हैं जो हमारे शरीर में नेचुरली बन रहे होते हैं। लेकिन आज हम सिर्फ और सिर्फ सिंथेटिक जो बाजार में अवेलेबल होते हैं अलग अलग नाम से, उनको ही देखेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे स्टेरॉइडल ड्रग्स दो तरह की बेसिकली, तो कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स होते हैं और एक anabolic steroids होते हैं। एनाबॉलिक को भी मैं समझाऊंगा, ज़्यादा डीपली नहीं बताऊंगा। एनाबॉलिक के ऊपर तो पूरा एक वीडियो बन सकता है, ठीक है। वो जो बॉडी बिल्डर यूज़ करते हैं ज़्यादातर आजकल चल रहा है, वो अलग चीज़ होती है। लेकिन जो medicated steroid होते हैं जिनका इस्तेमाल वाकई में कि भाई इंसान की जान बचाने के लिए, इंसान की बीमारियों को ठीक करने के लिए किया जाता है, उनको समझते हैं आज। तो ये कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स होते हैं कुछ। ये जो कॉर्टिकोस्टेरॉइड कहलाते हैं ये दो तरह के हैं, ठीक है। कॉर्टिकोस्टेरॉइड दो तरह का है, पहला है ग्लूकोकॉर्टिकोस्टेरॉइड और दूसरा है मिनरेलो कॉर्टिकोस्टेरॉइड। तो पहले समझ लेते हैं अपन फटाफट ग्लूकोकॉर्टिकॉइड में क्या क्या आता है। देखो भाई, ग्लूकोकॉर्टिकोस्टेरॉइड्स के अंदर तीन तरह की कैटेगरी है, शॉर्ट, मिड, इंटरमीडिएट और लॉन्ग। शॉर्ट में कौन कौन से आते हैं? अगर बात की जाए स्टेरॉइडल ड्रग्स की जो कि ग्लूकोकॉर्टिकोस्टेरॉइड होते हैं, उनमें पहला आता है दोस्तों हाइड्रोकॉर्टिसोन। हाइड्रोकॉर्टिसोन आपने देखा होगा अधिकतर मिलता है, प्राइमाकोट के नाम से मिल जाता है मार्केट में। ये बेसिकली क्या है, ये इम्यून रिस्पॉन्स के लिए ज़्यादातर रिस्पॉन्सिबल होता है। इम्यून रिस्पॉन्स के द्वारा अगर कोई बीमारी बढ़ रही है तब उसमें आप हाइड्रोकॉर्टिसोन को देंगे। ओरल की बात कर रहे हैं अभी अपन, ठीक है। हाइड्रोकॉर्टिसोन का इंजेक्शन टैबलेट देंगे तो वो काम अच्छा करेगा, किसी भी तरह की एलर्जी इचिंग में काम अच्छा करता है, ठीक है। हाइड्रोकॉर्टिसोन या प्राइमाकोट, ये Brand Name है प्राइमाकोट। उसके अलावा बात की जाए इंटरमीडिएट इफेक्ट, तो वहाँ पे आता है दोस्तों प्रेडनिसोलन, methyl prednisolone और deflazacort. तो प्रेडनिसोलन तो आप जानते हैं ओमनाकोर्टिल वगैरह के नाम से मिलता है। ये एलर्जी में ज़्यादातर अच्छा रिजल्ट देता है। एलर्जी हो रही हो, किसी भी तरह की एलर्जी हो रही हो, वहाँ पे आप ओमनाकोर्टिल टैबलेट देंगे तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। या बोलेंगे methyl prednisolone जो कि डिपोट मेड्रोल करके आता है इंजेक्शन पे, मेरा वीडियो आप देख लेना, डिपोट मेड्रोल वो भी चलता है। ये भी किडनी की कोलाइटिस हो जाए किसी को या आर्थराइटिस हो जाए, वहाँ पे ये बहुत अच्छा रिजल्ट देता है, ठीक है। किडनी को कोई इन्फेक्शन हो गया तो वहाँ पे आप डिपोट मेड्रोल देंगे, मतलब कि methyl prednisolone, ये स्टेरॉइड बहुत अच्छा रिजल्ट देता है वहाँ पे। या बोला चाहिए एक और होता है दोस्तों deflazacort, ये डेफकोर्ट के नाम से मिलता है मार्केट में, डेफकोर्ट। ये अस्थमा, एलर्जी, कैंसर या बोलना चाहिए कि आई इन्फेक्शंस हो, आँख के, नाक के, कान के इन्फेक्शंस हो, वहाँ पर deflazacort अच्छा रिजल्ट देता है। इवन फंगल इन्फेक्शन में भी दे सकता है, बट ज़्यादातर इस्तेमाल जो है कैंसर अस्थमा में देखा गया। उसके अलावा बता बात किया दोस्तों लॉन्ग एक्टिंग, लॉन्ग इफेक्ट की, भाई कौन सा होता है लॉन्ग इफेक्टिव? भाई डेक्सामेथासोन सब जानते हैं, बच्चे बच्चे को पता है डेक्सामेथासोन, डेक्सोना, डेकडॉन, ये सब आता है मार्केट में। डेक्सोना वगैरह ये जो क्या होता है, ये इन्फ्लामेशन को कम करने के लिए दिया जाता है। कोई भी बीमारी हो रही हो वहाँ पर डेक्सोना इसलिए देता है, चाहे चाहे वो इंजेक्शन हो चाहे वो टैबलेट हो, ताकि बीमारी के साथ में जो दूसरे इफेक्ट आ रहे हैं, एलर्जी, स्वेलिंग आ गई हाथ पैरों में, तो उसको ये ठीक कर देता है। क्या? डेक्सामेथासोन। बात करें बीटामेथासोन की, तो बीटामेथासोन आपको बेटनासोल के नाम से मिल जाएगा टैबलेट। तो बेटनासोल इचिंग, किसी तरह की खुजली चल रही है हाथ पैरों में तो वहाँ पे दिया जाएगा। एक्जिमा हो रहा है, डर्माटाइटिस हो रहा है, वहाँ पे इसका इस्तेमाल देखा जाता है। तो ये तो होते हैं सारे क्या, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स। अब बात करेंगे दोस्तों मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स की। तो मिनरलोकॉर्टिकॉइड में क्या आता है दोस्तों, डेजॉक्सी कॉर्टिकोस्टेरोन। डेजॉक्सी कॉर्टिकोस्टेरोन मतलब कि डोका, डी ओ सी एल करके इसको शॉर्ट में लिखते हैं। ये मिनरलोकॉर्टिकोस्टेरॉइड होता है, ठीक है। ये भी कॉर्टिकोस्टेरॉइड है, ये आपको बीमारियों से ठीक करने के लिए दिया जाएगा। ये क्या करता है दोस्तों कि एडिसन एक रोग होता है, एडिसन डिजीज, जिसमें क्या हो aldosterone का लेवल कम हो जाता है, उसमें एडिसन डिजीज डेवलप हो जाती है, तब इसको देते हैं, ठीक है। फ्लूड्रोकॉर्टिसोन, फ्लूड्रोकॉर्टिसोन होता है दोस्तों, ये फ्लू फ्लो फ्लोरिकॉर, फ्लोरिकॉर के नाम से मिल जाता है, फ्लोरिकॉट, सॉरी फ्लोरिकॉट के नाम से Brand Name है ये एक, तो ये भी चलता है, ये मिनरल कॉर्टिकोस्टेरॉइड। दूसरा लास्ट है दोस्तों aldosterone. ये किडनी में, ब्लड स्ट्रीम में कोई भी डिसऑर्डर हो या यूरिन रिटेंशन हो, पेशाब मार्ग में कोई गड़बड़ी हो, तब कोई इन्फेक्शन हो, तब इसको साथ में चलाते हैं aldosterone को, तो जल्दी इफेक्ट देती है दवा और बीमारी जल्दी ठीक होती है। अब बात करेंगे दोस्तों कुछ टॉपिकल स्टेरॉइड्स के बारे में कि भाई टॉपिकल क्या है। ये टॉपिकल स्टेरॉइड ऐसे होते हैं सिर्फ और सिर्फ लगाने के लिए होते हैं, खाने के लिए नहीं होते। मतलब कि कुछ स्टेरॉइड सिर्फ और सिर्फ लगाए जा सकते हैं, इनका आप टैबलेट इंजेक्शन नहीं बना सकते, ठीक है। तो टॉपिकल की बहुत बड़ी लिस्ट है, उसको समझ लो आप। बैक्लोमेथासोन, डिप्रोपायोनेट, जो बैक्लोमेथासोन है ये आपको बै, बैकलेट के नाम से मार्केट में मिल जाएगा। ये जो बैक्लोमेथासोन है, इचिंग हो रही है, एलर्जी हो रही है, रैशेज हो गए हैं स्किन के अंदर, तो वहाँ पे लगाते हैं तो जल्दी ठीक हो जाता है। उसके अलावा बीटामेथासोन बेंजोएट, ये टॉपिकोसोन के नाम से मिल जाता है मार्केट में। ये भी सिर्फ और सिर्फ डर्मेटाइटिस, एक्जिमा, इचिंग में ही चलता है। और दोस्तों इसी का एक और आता है दोस्तों बीटामेथासोन बेलरेट, ये आपको बेटनोवेट के नाम से आपने अधिकतर देखा होगा, बे, बेटनोवेट क्रीम में मिल जाता है। ये भी आ, किसी भी तरह का इन्फेक्शन हो, रेडनेस हो, सूजन हो, फंगल इन्फेक्शन हो, एक्जिमा हो, वहाँ पे इसको लगा सकते हैं, ठीक। कई लोग इसको गोरा होने के लिए लगाते हैं। क्लोबेटासोल, क्लोबेटासोल प्रोपायोनेट, ये भी बहुत अच्छा चलता है, ठीक है ना।
क्लोबेटासोल प्रोपायोनेट आपने देखा होगा, लोवेट करके क्रीम आता है, उसमें होता है लोवेट, ठीक है। तो ये भी सिर्फ और सिर्फ स्वेलिंग, सूजन आ गई है स्किन के अंदर, चमड़े के अंदर सूजन है, किसी भी तरह का इंसेक्ट बाइट है, किसी कीड़े ने काट लिया, सूजन आ गई है, डर्मेटाइटिस हो गया, इचिंग हो रही है, बहुत तेज खुजली से चल रही है, तो वहाँ पे आप लगाएंगे क्लोबेटासोल को। तो ये एक्चुअल में क्या इन्फ्लामेशन को कम करता है, ये जो स्टेरॉइड है इन्फ्लामेशन को कम करता है, स्किन साइन में इसलिए डलता है, ये इन्फ्लामेशन को कम कर देता है, या दूसरी दवाई है उसके साइड इफेक्ट को कम कर सकता है। फिर दोस्तों फ्लूकॉर्टिकोलोन, फ्लूकॉर्टिकोलोन मतलब कि अल्ट्रोलोन, अल्ट्रोलोन करके आता है, एक ब्रांड नेम है अल्ट्रोलोन, ये भी होता है दोस्तों, ये भी सिर्फ और सिर्फ इन्फ्लामेशन में चलता है, ये भी टॉपिकल क्रीम आता है इसका। ट्रायमसिलोन दोस्तों, ट्रायमसिलोन बहुत ज़्यादा आपने सुना होगा, ट्रायमसिलोन एसेटोनॉइड, भाई इसका इंजेक्शन आता है, कैनाकॉट, कैनाकॉट, ठीक है। तो इसकी क्रीम भी आता है, वो आता है क्या, लेडर कॉट के नाम से आता है, लेडर कॉट। ये भी दोस्तों इन्फ्लामेशन के लिए होता है, कैनाकॉट वगैरह। एक्जिमा, खास तौर पे एक्जिमा में काम अच्छा रिजल्ट देता है। फ्लूसिनोलोन, फ्लूसिनोलोन एक और होता है दोस्तों, फ्लूसिनोलोन का क्रीम होता है दोस्तों, एसिटोनॉइड ही होता है, फ्लूसिनोलोन एसिटोनॉइड, ये फ्लूकोट के नाम से मिलता है मार्केट में। ये भी स्वेलिंग वगैरह वो कम करता है, ठीक है। कई तरह के ऐसे स्किन इन्फेक्शन हो जाते हैं जहाँ पे आपको इसको लगाना पड़ता है। लास्ट दोस्तों मोमेटासोन फ्यूरेट, जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो क्लोबेटासोल है सेम वैसे ये भी वर्क करता है। मोमेटासोन फ्यूरेट क्या करता है, ये भी स्वेलिंग को कम करता है। कई तरह के स्किन इन्फेक्शन ऐसे होते हैं जहाँ पे एंटी फंगल ड्रग्स चल रही होती है, लेकिन इसको ऐड करना पड़ता है ताकि ये सूजन को और उसके साइड इफेक्ट को कम कर सके। तो ये होते हैं दोस्तों क्या, टॉपिकल स्टेरॉइड। अब बात करेंगे दोस्तों कुछ anabolic steroids की। एनाबॉलिक का एक अलग ही वीडियो बन सकता है, लेकिन कुछ anabolic steroids हैं जो कि एज अ medication यूज़ किया जाता है, पूरे नहीं करते, कुछ को एक दवा के रूप में दिया जाता है। anabolic steroids भी दो तरह के होते हैं, ये कुछ नेचुरल होते हैं, टेस्टोस्टेरोन, डाईहाइड्रोक्सी टेस्टोस्टेरोन, aldosterone, ये सब नेचुरल anabolic steroids होते हैं। दोस्तों कुछ बहुत ही कॉमन anabolic steroids कौन कौन से हैं जो आजकल मार्केट में चल रहे हैं, जो कि दवाई के रूप में दिए जाते हैं, जैसे कि भाई नैंड्रोलोन है, ऑक्सीमेथोलोन है, और हाइड्रोक्सी है, हाइड्रोक्सी टेस्टोस्टेरोन है, और यही कुछ हैं दोस्तों, ठीक है। स्टानोजोलोल है, ये बहुत सारे आते हैं जो कि एनाबॉलिक हैं, लेकिन इनको इस्तेमाल करते हैं बीमारियों को ठीक करने के लिए। इनके कुछ Brand Names कौन कौन से हो सकते हैं, टेस्टो टेस्टोविरोन है, तो टेस्टोविरोन है दोस्तों, टेस्टोस्टेरोन डिपोट है, ड्यूराबोलिन है, या डेनजोल, ये कुछ फेमस। सो दोस्तों ये होते हैं कुछ स्टेरॉइडल ड्रग्स, ठीक है, जिसमें मैंने आपको बताया ग्लूकोकॉर्टिकॉइड ओरल और इंजेक्टेबल, और मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स और टॉपिकल कॉर्टिकॉइड्स जो कि सिर्फ लगाने के होती हैं, और ये कुछ थे anabolic steroids.
anabolic steroid तो बहुत सारे होते हैं, इनके ऊपर एक अलग वीडियो बन सकता है और हमारे शरीर में निकलने वाले नेचुरल स्टेरॉइड्स के ऊपर भी एक अलग वीडियो बनेगा, ठीक है। तो आप उनका भी वेट कर सकते हो, उससे भी आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही दोस्तों। वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आप देख रहे थे Gyanear और मैं हूं शिवम। तो मैं मिलता हूं अगले वीडियो में दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।